हेलो फ्रेंड्स वेलकम तो नंबर वन स्टडी इस वीडियो में हम देखेंगे ग्लास 10 साइन्स की बुक का चाप्टर नंबर टू आसिद बेसिस एंड सॉल्ट इसका मोर अबाउट सॉल्ट यह टॉपिक हमने स्टार्ट कर लिया था इसके पहले के पार्ट में और वहाँ पे इसके दो पॉइंट्स देख लेते हैं फैमिली ओप सॉल्ट अन पियच ओप सॉल्स तो भी स्टार्ट करते हैं केमिकल्स फ्रॉम कॉमन सॉल्ट इसका थर्ड पॉइंट है मतलब कॉमन सॉल्ट क्या होता है जो हम खाने में यूज करते हैं न एसील ठीके सोडियूम चलाइज है हैसील इसके प्लस अलदा है यहां अपिल रस यहां पी फेश कान साय यहां यहां पर टो इन दो एसेट और बेसे के वज़े से बनता है sodium chloride जिसे हम क्या बोलते है common salt this is the salt that you use in food तो यह वही salt है ठीक है sodium chloride यह वही salt है जो हम खाने में भी यूज करते हैं ठीक है you must observe in the above activity that it is a neutral salt और हमने इसके पहले के activity में देखा भी इसके पहले के part में की NaCl sodium chloride कैसा salt है neutral salt है ठीक है मतलब जिसकी pH कितनी रहती है seven sea water contains many salt dissolve in it sea water देखो salt कहां से मिलता है sea water से है न तो sea water में मतलब समुद्र से मिलता है तो sea water में बहुत सारा salt क्या रहता है dissolve form में रहता है मतलब घुला हुआ रहता है ठीक है तो sodium chloride is separated from this salt तो इस में से sodium chloride को separate किया जाता है क्योंकि यह अगर क्या है समुद्र है ठीक है तो इस water में salt कैसा रहता है घुला हुआ रहता है तो फिर यहां से NaCl को separate किया जाता है clear हो गया अब आगे दिखते है deposits of solid salts are also found in several parts of the world these large crystals are often brown due to impurities this is called rock salt bits of rock salts were formed when seas of bygone ages dried up rock salt is mined like coal तो देखो जो rock salt है यह क्या होता है कि मतलब जो बहुत पहले के जो seas है oceans है ठीक है जो अब ही क्या होगे dried up मतलब सुख गये लेकिन वहां जो water था उसमें तो salt dissolved था ठीक है तो salt वहीं पे रह जाता है तो इस salt को फिर mine करके निकाला जाता है जिसे की coal की mining की जाते है न खुदाई की जाते है उस type महत्मा गांदी के दांडी मार्च के बारे में तो आप लोगों ने सुनाए होंगा है न क्लास 10 में तो वहां पे उन्होंने क्या किया था कि जो हमारा freedom के लिए जो NACL क्या है NACL raw material है for chemicals बहुत सारे chemicals के लिए raw material का काम करता है raw मतलब क्या होता है कच्छा ठीक है तो देखो अभी क्या है इसमें the common salt that's obtained is an important raw material for various materials of daily use तो जो common salt है कैसे फॉर्म किया पता है acid plus base मिलकर बनाते है salt को तो यह जो हमारा common salt है NACL ठीक है sodium chloride जो हमें कहां से मिलता है sea water से तो इसके बहुत ही ज्यादा uterus है मतलब हम बहुत सारे materials इससे बना सकते हैं कैसे देखो such as sodium hydroxide हो गया baking soda washing soda bleaching powder and many more इनके जिसे बहुत कुछ बना सकते हैं let us see how one substance is used for making all this different substance तो अब दिखते हैं कि कैसे एक substance का use करके हम बहुत सारे substance बना सकते एक substance का use मतलब कौन सा NACL ठीक है common salt का use करके तो first जैसा कि यहाँ पर बताया गया था sodium hydroxide देखो कैसे बनता है sodium hydroxide when electricity is passed through an aqueous solution of sodium chloride मतलब called brine बोलते इसको अगर कोई एक मतलब beaker है कुछ भी है ठीक है इसमें क्या है aqueous solution है aqueous solution बताया ना किसे बोलते है ऐसा solution जिसमें water का use हुआ हो ठीक है तो aqueous solution है किसका NaCl का मतलब sodium chloride का क्योंकि हमें NaCl से ही और दूसरे substance यहाँ पर बनाने है तो यहाँ पर NaCl है और जैसे हम इसमें क्या करते है electricity pass करते है तो क्या होता है it decomposes decomposition reaction chapter first में हमने देखा है ना क्या होता है इसमें एक क्या रहता है reactant रहता है और इसके जो है एक से जादा दो से जादा क्या बनते है यहाँ पर प्रॉडक्ट्स बनते है तो इसे बोलते decomposition reaction तो यहाँ पर यह जो NaCl है यह decompose होता है और क्या बनाता है sodium hydroxide बनाता है मतलब NaOH बनाता है the process is called chloralkaly process और इस process को क्या बोला जाता है chloralkaly क्योंकि इस reaction में chlorine भी यहाँ पर फॉर्म होता है और sodium hydroxide है अविए यह क्या है alkall अकली मतलब ऐसे basis होते हैं जो की water में डिवरो होते हैं मतलब सभी YouHave i bet I hasnqe water में ॥ नहीं होते कि कुछ बैसे से घाल टाल करते तो उनने फिर बोला जाता है उप्रुल रहा जो कि अल्गली और क्लोरिन वह तो इस process को क्या बोलना है adjustments by part of the products from chlor foreign for chlorine and alkali for sodium hydroxide और decompose का मीनिंग भी समझ में आ गया है यहां पर NaCl किसमें decompose हो रहा है sodium hydroxide chlorine hydrogen ठीक है तो चलो भी आगे रिखते है क्लोरीन गैस इस गिविन ओफ at anode and hydrogen gas at cathode anode cathode यह होते है इस फिगर में यहां पर आपको दिखाए गए है यह वाला क्या है अनोड है और यह cathode तो दिखो यहां से chlorine gas निकल रहे है यहां से hydrogen और इस cathode वाले reason के पास दिखो यहां पर क्या है एनिवेज ठीक है sodium hydroxide तो इनके बारे में यहां पर बताए आपको chlorine gas is giving off at anode anode पर chlorine gas and hydrogen gas at cathode और cathode पर hydrogen gas sodium hydroxide solution is from near cathode और इस cathode के पास अभी आपने देखा कि sodium hydroxide भी बनता है the three products यह जो three products है कौन-कौन से एक तो है chlorine gas दुसरा hydrogen gas और थर्ड है sodium hydroxide यह जो produce होते ना इस process में यह बहुत ज्यादा useful है तो चलो देखते इनके uses क्या है सबसे पहला तो यहां पर chlorine का देखते है chlorine देखो किसमें यूज होता है water treatment में यूज होता है swimming pool pvc disinfectants cfcs chlorofluorocarbon बोलते से pesticide इनमें यूज होता है अब hydrogen का देखते fuels में margarine ammonia for fertilizer और यह जो naoh sodium hydroxide इसका यूज होता है degraising metals metals को degraise करने के लिए soaps and detergent paper making artificial fiber इन सब में इनका use होता है तो अभी देखते है next यहां पे bleaching powder sodium hydroxide का समझ में आया कैसे मतलब NaCl से कैसे sodium hydroxide बनाना है अब देखते है bleaching powder इस मतलब bleaching powder कैसे बनता है NaCl से you have already come to know that chlorine is produced during electrolysis of aqueous sodium chloride अभी हमने देखा नहीं इसके पहले sodium hydroxide जहां पे बना था उसमें जब भी मतलब NaCl जो aqueous solution है हमारा उसमें जब हम electricity pass करते इलेक्टोलेसल जब होता है तो वहां पे chlorine भी बन रहाता है तो chlorine बनता है this chlorine gas is used for the manufacture of bleaching powder तो यह जो chlorine gas वहां पे बनती है इसका फिर यूस किया जाता है किसमें bleaching powder के manufacture में ठेके bleaching powder is produced by the action of chlorine on dry slake lime bleaching powder देखो कैसे बनता है chlorine की action होती है किसमें dry slake lime पे c a o h by 2 पर और और देखो क्या बनता है c a o c l 2 यह है हमारा bleaching powder और important है वनमाक के लिए आसकता है formula पूछा जासकता है ठीके bleaching powder का तो आपको याद रखना है c a o c l 2 ठीके तो bleaching powder is represented as c a o c l 2 though the actual composition is quite complex तो ऐसे बनता है bleaching powder आगे देखते हैं इसके uses क्या है bleaching powder बना तो लिया लेकिन use किस्ट में करेंगे तो देखो for bleaching cotton and linen in the textile industry मतलब cotton के लेने के जो cloths रहते न उन पर दाग लग जाते तो उनको remove करने के लिए bleaching powder का हम use करे सकते है for bleaching wood pulp in paper factories में use होगा and for bleaching wash cloth in laundry में भी इसका use किया जाता है as an oxidizing agent का काम करता है कहां पे in many chemical industries and to make drinking water free from germs drinking water को germ free बनाने के लिए भी यूज किया जाता है next देखते है baking soda baking soda कैसे बनता है NACL से the baking soda is commonly used in the kitchen for making tasty crispy pakora बनाने के लिए किसका use किया जाता है baking soda का etc और इसके जिसे बहुत सारे dishes हम बनाते है baking soda का use करके sometimes it is added for faster cooking कभी कभी cooking fast करने के लिए भी इसका use किया जाता है the chemical name of the compound is sodium hydrogen carbonate देखो baking soda का chemical नाम क्या है sodium hydrogen carbonate और formula क्या इसका NaCl H2O CO2 NH3 फिर इन सब से यहां पर बन रहा है NaHCO3 इससे क्या बोला जाता है sodium hydrogen carbonate मतलब baking soda अब आगे दिखते है did you check the pH of sodium hydrogen carbonate in activity 2.14 2.14 में क्या था इसका pH check क्या आता है can you correlate why it can be used to neutralize an acid it is a mild non corrosive basic salt the following reaction takes place when it is heated during cooking तो देखो जब cooking करते है समय जब इसको heat किया जाता है NaHCO3 को तो क्या बनता है यहां पर देखो Na2CO3 जिसे बोलते है sodium carbonate plus water plus carbon dioxide sodium hydrogen carbonate has got various uterus in the household sodium hydrogen carbonate is sodium hydrogen carbonate जैसे क्या बोलते है baking soda घर में इसका बहुत यूज होता है अब देखते है कि baking soda के uses क्या-क्या है for making baking powder baking powder बनाने के लिए baking soda का यूज करते है which is a mixture of baking soda sodium hydrogen carbonate and a mild edible acid such as stratadic acid जैसे कि यहां पर बताया ठीक है यह हो गया आपका NaHCO3 जो कि क्या है baking soda है ठीक है और इसका क्या करेंगे हम H plus यहां पर from any acid किसी भी acid से ले सकते ठीक है जैसे कि यहां पर बताया है tartaric acid जब यह combine हो जाते है तो यहां पर क्या बनता है carbon dioxide water plus sodium salt of acid बनता है when baking powder is heated or mixed in water the following reaction takes place तो इस तरीके से reaction होती है अब आगे दिखते है carbon dioxide is produced during the reaction can cause bread or cake to rice making देम soft and spongy यहां पर carbon dioxide बन रहा है इस reaction में तो इससे क्या होता है जो हमारे cake है bread है वो कैसे हो जाते soft बनते spongy बनते यह सब कुछ होने में help करता है sodium hydrogen carbonate is also an ingredient in antacid antacid बनाने के लिए भी इसका use किया जाता है being alkaline it neutralizes excess acid in the stomach and provide relief तो यह क्या करता है sodium मतलब baking soda अगर acidity हो जाती है हमें तो उसको भी neutralize करता है neutralize मतलब acidity के मतलब जो भी क्या बोल सकते acidity अगर हो गई है तो उसको काटने का काम भी यह करता है neutralize बोल सकते it is also used in soda acid fire extinguisher में भी इसका use किया जाता है अब दिखते है washing soda और यह last you have seen above that sodium carbonate can be obtained by heating baking soda sodium carbonate कैसे बनाता baking soda को heat करके recrystallization of sodium carbonate gives washing soda और जब इसको recrystallize किया जाता है तो क्या बनता है washing soda बनता है it is also a basic salt और यह भी basic salt है मतलब इसका nature किसा है basic है तो यहां पर दिखो na2CO3 जो क्या है sodium carbonate है ठीक है plus 10H2O यह क्या बनाता है na2CO3 into 10H2O washing soda यहां पर बनता है तो यह आपको याद रखना है what does 10H2O signify it 10H2O यहां पर क्या signify करता है does it make na2CO3 weight क्या यह na2CO3 weight गिला बनाता है we will address this question in the text in the next section तो इसका answer हमें next section में मिल जाएगा अभी आगे दिखते sodium carbonate sodium carbonate and sodium hydrogen carbonate are useful chemicals for many industrial processes as well तो देखो यहां पर इनकी users बता है कि जो sodium carbonate हो गया sodium hydrogen carbonate यह कहां यूज के जाते जादा industrial processes में इनका use किया जाता है अब देखते है users of washing soda sodium carbonate मतलब washing soda is used in glass, soap and paper industries it is used in the manufacture of sodium compound such as borax यह बनाने के लिए इसका use होता है sodium carbonate can be used as cleaning agent for domestic purpose मतलब sodium carbonate का use घर में क्या करते है cleaning agent के तरह यूज करते है it is used for removing permanent hardness of water यह निकालने के लिए भी इसका use किया जाता है अब निक्स्ट है हमारा are the crystals of salts really dry यह हम निक्स्ट वीडियो में करेंगे अगर वीडियो अच्छी लगयो helpful लगयो तो वीडियो को like अपने फ्रेंड्स के साथ share करना और चैनल को subscribe जरूर करना thank you